हेलो गाइज वेलकम तो दे सी एम बी सरीफाइड मायं ब्लोवर्स जगत गुरु संकराचारिय स्री भारतिक रुष्ण तिर्था जी महराज उनका बर्थ 14th मार्च 1884 में हुआ था और 2nd फेबरुवारी 1960 को उनकी डेथ हुई थी वह एक इंडियन हिंदु मौंक और संकराचारिय थे और साथ ही एक वेदिक मैथेमेटिशन थे उन्हें उनकी वेदिक मैथेमेटिक्स की बुक्स के लिए जादा तर जाना जाता है और वह पसिन की और यात्रा करने वाले वह पहले जगत गुरु संकराचारिय थे उनका असली नाम वेंकटा रामन सास्त्री है अर्थवेदा सास्त्र यह वेदिक मैथमेटिक्स का स्त्रो थे वेदिक स्कॉलर्ज में नंबर थियरी फास्ट मल्टिप्लिकेशन डिवीजन स्क्वेरी एंड क्यूब रूट्स इन सभी की उन्होंने खोच की थी लेकिन इस स्कृप्चर को और इस नौलेज को रिजर्बर करके रखा गया था जो भार्तिक नुष्णा महराज ने बाहर लाया भार्तिक नुष्णा महराज स्कॉलर्ट में स्कॉलर थे उसके सीवा उन्हें मैट्स याने की गणित में भी जादा इंटरिस्ट और उनका बहुत ही जादा नॉलेज़ वास्ताओं में उन्हों ने वास्त mathematics knowledge को उन्हों ने decode किया है In fact, उन्हों नहीं 16 volumes को लिखा था और उसे उन्हों ने अपने एक student के पास संभाल के रख दिया लेकिन कुछ समय के बाद जो उनका जो student है उनके गर में आग लगने के वज़े से वह book जो थी वह जल गए अलाकि संक्राचारिया ने फिर से अपनी याद सक्ति से अपनी memory से फिर से वह लिखना चाहा लेकिन वह सिर्फ एक ही volume को complete कर पाए भारत कृष्ण महाराच का जन्द में एक Tamil ब्रामिन फेमिली में ब्रिटिस इंडिया में तमिल नाडू में हुआ था और उन्हें तो बच्पन में विकरत मन के नाम से बुलाते थे उनके पीता का नाम पी नर्सी महा स्वामी था जो मद्राच प्रेसिडेंसी में तीरोनल वेली के तेसिलदार थे जो बाद में राश्वपधिक पद के डेपूटी कलेक्टिर बन गए और उनके जो परदादा थे सी रंगनातर वह मद्राच के हाई कोट के जल्स है उन्होंने अपनी एज्टोकेशन के लिए त्रिचनल वेली की नेशनल कॉलेज में एड्मिशन लिया और फिर वहाँ से चर्च मिसिनरी स उसाइटी कॉलेज में एड्मिशन लिया और वहाँ पर पढ़ाई कंप्रिट करने के बाद हिंदू कॉलेज में एड्मिशन लिया और उन दोनों कॉलेज जिससे वह पास हो गए थे January 1899 में वह मदरास की मदरास युनिवर्सिटी से वह मेट्रिक की एक्जाम में फर्स नंबर पर आये वह हमेशा में साइन्स, हुमनिटी वैसे जैसे सबजेक्स में जादा तर आगे ही रहते थे और वह लेंग्वेज सबजेक्स में भी काफी अच्छे थे और लेंग्वेज में उन्हें संस्क्री सब्जेक बहुती जादा पसंद था उनकी यह सुद्ध भासा और उनकी नोलेज के लिए उन्हें जुलाई 1899 में ही मदरा संस्क्रीट अशोशेशन ने उन्हें सिर्फ 16 साल की वर्ष की उम्रम में उन्हें सरसोधी की उपाधि से उन्हें सम्मानित किया जब वो कॉलेज में थे तब वह हिस्ट्री, सोशोलोजी, फिलोसोफी, पॉलिटिक्स और लिटरेचर और इन साले सब्जेक्स के उपर भी उन्हों ने विस्तार में लिखा था वर्स 1921 में उन्हें संक्राचार्य पत पर एनियंटेड गीया गया और उसी वर्स में उन्हें अखिल भारतीय कॉंग्रेस कोंचेल की एड़ुटियू के सदस्य के लिए उन्हें नॉमिनेटच गीया गया और फिर उन्होंने राजदर्म और प्रजादर्म के विशय के ऊपर थोड़ा सा भाषन दिया लेकिन जिसे सरकान ने राज़ों के लिए भढ़काने का आरोप लगाया और उन्हें गीरापसर कर लिया गया और उन्हें कराची की जेल में ले जाया गया जब वहाँ जेल में थे तब उन्होंने अर्थ वेदो के 16 sources के आधर पर उन्होंने मेच के कई सारे प्रभ्योतियों का उन्होंने solution किया और उन्होंने और भी research किया उन्होंने algebra, trigonometry वगेरे mathematics के complex subsets का उन्होंने वेदों से टून निकाला और उसमें वह सफल बने जेल से रिया होने के बाद उन्होंने कई सारी universities में जाकर उन्होंने maths पर lectures दिये और फिर सिर्फ कुछ ही दिनों में उनके research की देश विदेश में चर्चा होने लगी फिर उनकी books, Vedic Mathematics and Mental Calculation के लिए strategic चर्चा करते हुए उन्होंने 16th log की एक list बनाई जिसे आज काम शास्त्र कहते हैं यानि की aphorisms तो ये थी थोड़ी सी short information father of a Vedic mathematician भार्दी कृष्ण तिर्था जी माहराज के बारे तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज आके like कर दीजिए, share कर दीजिए और अगर हमारी चैनल में पहली वा रहे हो तो सब्सक्राइब करना ना पुले और बेर आइकन को भी तुम पादिजिए ताकि हमारे आगे की वीडियो इसकी नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहे